कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत हमारी चैनल PCM की उपकर मैं सर्फ साइनी वर्मा पामेनायटी अगरतला आज हम लोग देखेंगे घाक समुच्चे इससे पहले हम लोगों ने उप समुच्चे के एक्जामपल्स किये थे और उसकी डिफिनीशन देखी थी घाक लोगों ने लिया उन लोगों ने लिया हम लोगों ने ले लिया 1 टू अब लोग सारे सेट बनाना चाहते हैं जो सेट एक सबसेट हों तो लोग जो है एक सेट बनाते हैं जिसमें केवल एक एलेमेंट है एक सी हम लोगों ने बनाया जिसमें केवल यह है एक हम लोग दी बनाते हैं जिसमें वन और तू दोनों है और एक सेट आपका यहानि जो फाई सेट होगा वह भी क्या होगा फाई जो है हर सेट का उप समुच्चे होता है तो समुच्चे एक उप समुच्चे यह सब हम लोग क्या देखें समुच्चे एक के अएए उप समुच्चे और उप समुच्चे का मतब क्या होता है आपको वह सेट बनाना है कि जिसके सारे elements सेट ए में मौजूद हो तो सेट ए का कोई भी element कितने भी element निकाल के एक सब बनाएंगे आप तो वह से एक में जरूर होगा और उसे एक आपका उप समझ्चे होगा तो के बाद एक निकाल के बना लिए यह जो है सभी सेट का उप समझ्चे होता है तो यहां पर चार सेट आपके आगे जो सेट एक एक उप समुझ्चा है इससे ज्यादा एक की उप समुझ्चा है और नहीं बन सकते तो अब हम लोग एक ऐसा सेट डिफाइन करें जिसमें इसके सारे उप समुझ्चे इलिमेंट्स के रूफी मोजूद मुझे एक हो गया फ फिर आ Queens फिर एक हो गया पाइल यहीं चार है ये जो सेट बना है इसको आंबные हो घात समुझ्चे समुझ्चे एक का थोड़ा को त्यां से समझ में आ रहा है कि किसी भी समुच्चे का घार समुच्चे क्या होता है उस समुच्चे के जितने उप समुच्चे संभो हैं सबको लेकर एक से बनाया जाया उसी को बोला जाता है वो सेट है समझ में और उच्चे को पना लिया नंदें है है पूलोब एक सेट जो है आप अ है एक सिट पी हम लोग करते हैं जिसमें एलिमेंटी साधिन है दम और छेट पी का घाट समुच्चे अगर डिफाइन दरना चाहते हैं तो उसके लिए हमें समच्चे पी के सभी उप समुच्चे को लिखना हो गांत है सभी संभव समच्च पी के सभी संभव समच्च है तो लोग जानते हैं कि कोई से जो है अपने आप का उप समच्च होता है तो ये कि अ गिए बीसी है पूरा सेट इए और ही सभी सेत का उप समच्च होता ये दो तो के वह संचे हो गया केवल B के रूप में हो तब भी हो गया कि अगर A और B के वाल हैं तब भी हो गया और C के वाल हैं तब भी हो गया दो दो को लेके बना लिए या तीनों को लेके बना लिए और फाई हो गया तो एक के दो तीन चार पांच छे साथ आठ उप समुझ्चे इसके बने तो इसका घाक समुझ्चे जो है पी का पी हम लोग पी नहीं लिखेंगे इसको क्या है तो अब इसका जो है पावर सेट क्या होगा इसके सारे जितने संभों सबसेट हैं उनको एलिमेंट के रूप में लेंके एक सेट बना लिया जाए तो इसके कितने संभों सबसेट हैं एक सबसेट क्या है बी है एक सबसेट क्या है सी है एक सबसेट क्या है खुद्वाई सेट है एक सबसेट क्या है हाई है इसको यहां पर लिख लेते हैं बी आमसी और क्या हो गया एक एक एलिमेंट यह हो गया आमा बी और यह बन हो जाता है तो इसको क्या बोला जाएगा यह पावर सेटाप एसको क्या बोला जाता है समुच्छ एका धार समुच्छ तो किसी भी सेट के जितने संभव उप समुच्छ हो उन सभी उप समुच्छों को इलिमेंट के रूप में लेके एक सेट तयार किया जाए वही सेट क्या होता है उस सेट का उप समुच्छ होता है यानि सेट एक जितने संभावित उप समुच्छ है सबको इलिमेंट के रूप सेट आफ यह बोला जाता है या एका घात समुच्चे बोला जाता है तो इसमें हम लोग दो चीज़ देखेंगे कि अगर ए में element की संख्या पता हो एन हो तो उसके power set में यानि घात समुच्चे में elements की संख्या कितनी होती है है एक पॉइंट एक और यहां से दिख रहा है कि जो घात समुच्चे के सारे element होते हैं वो खुद में एक होते हैं स्खेट होते हैं यह क्या है एक सट है सभी क्या होते हैं है तो व्लोग सब इसके दिपनियों सन्नलेते हैं फिर उसके बाद और एक्यांपल करें गी α हिए है की डिपनियों हम लोग Palear को अगा मर्हें वह लिए इस Code कि स cocaine समझ्चे के सभी संभाद संभों उस समझ्चे को एलिमेंट के रूप में लेके एक समझ्चे बनाया जाए तो वही समझ्चे उसका घार समझ्चे कहा जाता है यह लोग इफिछी से लिखेंगे घार समझ्चे पावर सेट के तो इसका अनुग क्या लखेंगे संभाद एक एक समझ्चे एक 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 इस तभी कि एक समझ्चे लोग के संग्रा को कि एक घार समझ्चे कहते हैं कि संग्रा को एक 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 हाट समझ्चे कहते हैं कि ए उस जितने उप समझ्च्य है सबको संग्रा बना लिए तो संग्रा का मिलwo si कुंक है वही क्या होता है एक धार्ट समुझर कहते हैं और इसे पी-ए से निरूपित किया जाता है और ज्केशन निरूपित जाता है और एक पॉइंट हो लोग पहले ही जो मैंने बताया था कि जो पावर सेटाप यह होगा इसके सारे एलिमेंट क्या होगे एक समुझ्च होगे तो एक लाइन यह इतना हमको कि यह का परतेख आवयो कि यह का कि परतेख आवयो कि एक समुझ्च होगा है इस दिए नंगा आपका अब इसका एक जांपर हो और करते हैं कि कोई सेट आपकर दिया है तो उसका पावर सेट बनाने की कोशिश करते हैं कि एक जांपर है कि समुझ्च इस दिए आपकर आपकर दिया है इस दिए कि आपकर आपकर्श करते हैं कि आपकर्श करते हैं तो समुच्चे जो है आपका दियाश में पांच एलिमेंट हैं वन टू टू ट्री पॉर फाइव तो इसका हमको क्या करना है घात समुच्चे बनाना है तो हम लोग की समुच्चे एक के जितने संभव को समुच्चे होंगे पहले पहले निकालेंगें और नहीं का संग्राह ही क्या Hetा है नहीं को किया हुआ एक था किस समुच्चे देखने अ और उप्समुच्चे हम लोग जानते हैं कि कोई उप्समुच्चे क्या होता है उस सेट का कोई वह एलेमेंट ले लो उसमें रखतो तो उसका एक उप्समुच्चे बन जाता है कोई सेट अपने आपका उप्समुच्चे होता है और फाई सभी सेट का उप्समुच्चे होता ह तो लोगों का अब यहां पर मकसल यह है कि A के सभी संभारित जो है संभो उप समुच्चे हमको लिखने हैं A के सभी संभो उप समुच्चे हमको लिखने हैं तो एक तो सेट जो खुद अपने आपका उप समुच्चे होता है यह और यह तो दो उप समुच्चे होई जाएगा फिर अगर हम लोग सेट एक है 3 को उठा ले तो एक सबस्ट मिल गया फॉर को उठा लिए तो एक सबस्ट मिल गया फाइक को प्यों उठा ले एक तो इसका सबसेत है 1 और 4 को ले लिया लोगोंने तो एक बन गया 1 और 5 को ले लिया तो एक सबस्रेट बन गया 2, 3 को ले लिया हमने तो एक सबस्रेट बन गया 2, 4 को ले लिया तो एक सबस्रेट बन गया 2, 5 को ले लिया तो एक सबस्रेट बन गया कि थ्री आ यह टिर्पर है टो सब्सक्रीब वर एक मिया 34 पूले देवास अयख्यू तो दोलो Eh त्हूंत को लेकिंगे आठीन नहीं को टू है टुह दंड़ respe1 फ़्ॉ्प यह वन्टू है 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 नहीं के कॉस्य को हमें टून एक եा की पांच क्या वांतोर अंप संभावित है है कि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौब दस ग्यारा बार तियरा चोज़ा पंदा सोरा सकता है और इसमें क्या हो हो सकता है एक एक को लेके 123452 के लेके 12131415 232425 3435 अब इसमें और जो बन रहा है आपका वन 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5 1 3 4 1 3 5 कि ओन कि फोर फाइव कि इतना बड़ा आपको बनाने को नहीं दिया जाएगा लेकिन फिर भी हम लोग करी लेते हैं तो यह जो है फड़ा बड़ा सा है तो सारा क्लियर हो जाएगा कि सब्सेट कैसे बनाया जाता आपको इस्के इसके अप्र रहता लिए यह हो गया होगे आपका एक तीन को लेके एंड वन टो ट्री वन टो फ़र वन टो फ़ाइब एंड वन ओ लिए ओ वन ट्री फोर वन ट्री फाइव यह वह आपका फिर टो ट्री फोर टो ट्री फाइव ओ ओन फॉर फाइव तो कितने होगे एक दो टीन चार पांच छेश्ज आठ नौन तस पाराइब त्यारा चौदा फंदा सोरा सब्सक्राइब इस चांट शब्स कि इसमें आपको यह देखना है कि कुछ छूट तो नहीं रहा है तो एक को लेकर लिए दो को लेकर करेंगे अगे 1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 2 5 3 4 3 5 3 4 4 5 1 2 3 1 2 4 1 2 5 2 3 4 2 3 5 3 4 5 1 3 4 इसमें एक फार्मूला होता है कि जितने नंबर आफ एलिमेंट्स रहते हैं कि जिसका सब्सक्राइब बनाते हैं तो पावर सेट में टू के पावर एम जो है होने चाहिए तो यहां पर पांच है तो यहां तो के पावर तो एक तिन चार पांच साथ नौ दस ग्यारा बारह त्यारा 14 15 16 17 18 20 22 24 25 26 26 अब बढ़ रहा है बुक्राम चेकफ़ कब लिए पडоп तेपकेया बना चीके मेरे 당 चार लिए हों ती कि थे हो फोर अग्ला हो जाए गान तू थ्री फोर फाइव वन तू थ्री फोर वन तू थ्री फाइव एक आपका होगया वन तू फोर फाइव होगया आपका वन तू थ्री फोर फाइव वन तू थ्री फॉर फाइव वन तू थ्री फॉर फाइव एक आपका वान तरी फोर फाइव एक दो तीन चार पांट शेसाथ आठ नौग दस ग्यारा बारा तेरा चोदा तरह नहीं आप इस अटाए सटाए शुटाए सटाए संटेश तीस एक तेर बत्रिश दो दो चार्ट शेसाथ आठ इन अगा अगे इस तो इसमें दो दो को लेकर चेकर लेते हैं वन तू वन थ्री वन फॉर वन फाइव तो कर ढम बसमें तो थां खेवाइ दाए, संटेश इड़ि पां आँ वन थाप टे-वरण दो आए- दो दो म debt जाए जाए, टेड़िए आप हr 들렌का लेらい काजे अंक कि तेवाइ इसमें आपका एक जो है तू फोर फाइब यहां पर छूट रहा है तो आपके कंप्लेट होगे कितने होने चाहिए सब्सक्राइब यहां पर लोगों ने जो देखा है इसमें पांच इलिमेंट थे में तो थोड़ा बनाने से रहा होता है कि हमको उफ समुच्चे बनाना जो है थोड़ा अच्छा मलब जो है इसकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाती है तो यह समुच्चे खुद और खाय तो इसका उफ समुच्चे हो गए बाकि हम लोग तो एक एक एलिमेंट लेके उफ समुच्चे बनाते हैं फिर दो दो एलिमेंट लेके बनाते हैं तो यह थर्टी टू आ गया तो अब इसके बाद हम लोग करेंगे तारेक्ट फार्मूला कि यहां पर हम लोग को अब्धिक लिया है कि यह हम लोग करते हैं कि एक लिमेंट लेके दो एलिमेंट लेके तीन लेके और चार एलिमेंट लेके पर लोग करते हैं कि यहां पर इसको कि दो के बाद दो एलिमेंट है यहां पर इन एलिमेंट है और यहां लोग लेके हैं कि चार एलिमेंट पांच वाला हम लोग तरी चुके हैं कि यह लोग मानते हैं वन तो थ्री फोर है तो हम लोग आप सेट एक सभी उप समच्चे को लिखेंगे यहां पर समच्चे एक समीर उप समुच्चे तो क्या हो जाएगा आपका थाई तो होगा ही और यह वन एक एलिमेंट लेके वन बना दिया हम लोग अब इसके रामा और को कोई उप समुच्चे इसका नहीं सभ़ क्योंकि कि इसमें एक ही एलिमेंट है जो एक है नहीं पोल्दी हम लोग दिया और अब इसमें समुच्चे बेस इसके सभी उप समुच्चे तो फाइल और यह सेट जो है अपने आपने यह दो तो उपसमुच्च्च होगी एक उपसमुच्च्च यह बन गया एक उपसमुच्च्च यह बन गया तो एक यह जवल्लाय यह झालत जो है कि नहींट यह दो हो जोग चाहिए है यहांपे क्या हुआ छारक संध्च्च्चण की सब्सक्राइब यह 24 in कि में संदेफ और वह सबस्तितर हो झुक्ष में से शीजिए फोफ कर तो ठृब होगा और ये से उपने आप में तो हो गाई एक एलेमेंट legг एन एक एल्मेंट के लिए रहे ं लेकर के 10 century cứu Karag comes तू थ्री हो गया वन थ्री हो गया और दो एलेमेंट को लेके हो गया अब 121323 इसके लावब अब कुछ नहीं बचेगा क्योंकि तीन एलेमेंट को लेके तरहीं कि बनी गया तो एक दो तीन चार पांच छे साथ दो दूचार दूच्छे तो आठ यहां पर कितने हैं आठ कि अब एक खाई और यह की पूरा सेट अपने आप में तो यह दो सुमच्छे होंगे एक एलेमेंट को लेकर हो लोग तरहें तो एक पूलेगी तो यह तीन पूलेगी तो यह चार पूलेगी अब दो दो को लेके कर रहें 121314 यह होगा तो तो त्री तो फोर त्री फोर यह हो गया दो दो के लिए कि तीन तीन को लेकर करना है 123 अब वन टू फोर तो थ्री फोर कि वन थ्री फोर करें कि दूटो करें है Okay कि इस्के कितने विए 123 कर देंसे चाहें आथ को कि मुखना अगे'd आप और यहां पढ़लो जो निकाले थे रहा चवारे कि कि आहाएते था है कि आज जो आफावर सेट आफ एंडो यहा पे लिखें गिघे तो सभी तो समझे को लोग क्या करेंगे ऐलेम्न के रूप में लिख देंगे तो यह आपका पावर सेट आफ जिद भी लिखेंगे प्वाई हो गया वन फू एड हो गया एक एलेमें डिये और एक यह गया यहां प् तरिए एक एक एलेमान्ट एatte के टो थिसको यह और समय कि वह तो तू तू को टू टू हे एक लिए Уन तू Selbst है कि की हरण फारत् है एक प्रॉफ आयगल को ह। तू हो टून दो त्री लौन थरी हिर बावर सेट में जो है तो की पावर वन एलेमेंट यहां पर इन तो कितना है टू के पावर फोर यहां पर पांच यह क्या है पावर शेट में यानि घात समुच्चे में घात समुच्चे में अवयों की संख्या यानि जो समुच्चे में जिस समुच्चे का हम लोग घात समुच्चे बना रहे हैं उसमें जितनी संख्या हो उसके पावर तू के उतने पावर कर देते हैं है यानि अगर समुच्य में और वहों की संख्या एम हो तो उसके घात समुच्य में होगी टू के पावर एम क्योंकि तीन है तो के पावर प्री चार तो पर फोर 5 है तो प्रेंड तो तो यहां से वह ब्रोंगी प्लिप हो अगया तो निपने अ अलग ची होता है तो यह हैं यह सही है तो बेरिफिकेशन करने से खोड़ा क्या होता है यह सच में ऐसा हो रहा है अधर्वाइस यह से डाइट फार्मूला गराब रटे कि कि किसी भी सेट एक में अगर आवयों के संक्या होगी थोड़ा कम समझना आता है कि इस रूप में लिखा रहे हैं कि इसको अब लोग ऐसे लिख लेते हैं कि यह दी कि अधर में अधर सब्सक्राइब अधर में आवयों की संख्या अधर में तो इसको कैसे लिखते हैं नंबर आफ एलिमेंट इस से एकल तो एम यह पूरा बात यह लिखा समझाए यह में और वह पिसंख्या एम इसको नाइट मेंट के लिए यह समझाए एम है तो कि एक के एक के घात समुच्चे में कि एक के घात समुच्चे में आवयों की संख्या संख्या तो के पावर एम होगी है कि इसका एक एक जांपर लोग कर लेते हैं कि सेट ए है यह कि घात समुच्चे में आवयों की संख्या क्या होगी है इसका ते आए हुआ है तो एलेमेंट हमको अलग अलग नहीं बनाना है तो नमबर आप इलेमेंट इन से इसेट एमें जो एलेमेंट है एक दो तीन चार पांट छे सार नौ नौ है तो एक के घाथ संचे में को जैन में कि अवयों की संख्या कि यह जाएगी को के पावर नाइब यानी दो का बुड़ा नौबार कि पांसो राइन कितने इलेमेंट होंगे पांसो बारा इसके रखास होंचा वो बनाएगे इसे पांसो बारा इलेमेंट होंगे इसके बाद एक सब्साइज आपका रहे तो यह हम दो आदे तरवी कि मुड़ मेंदे जाएज। कि हम पांसो बाद पांसो बाद बाद आपका रहे दो सकतांस झाल झाल